हाल ही में rpsc si भर्ती के चल रहे इंटरव्यूज़ की अपन इस वीडियोस के माध्यम से चर्चा करेंगे, जानेंगे इंटरव्यूज़ के क्वेश्चन जो हाल ही में सीरीज नंबर 5 में पूछे गए हैं। सभी क्वेश्चंस आंसर जो होंगे वो ऑथेंटिक होंगे। मैं आपको बता दूं, आंसर हो सकता है कि मैंने अपने हिसाब से देने की कोशिश की है, तो आप लोग अपने सहानुभूति से ये क्वेश्चंस के आंसर आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज को और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। यहाँ पे पूछा गया है कक्षा tenth, class twelfth, graduation, post graduation, ये सभी जो हैं आपकी बेसिक इंट्रोडक्शंस की प्रोफाइलिंग है जो कि आपको पूछी जाती है। कक्षा टेंथ आपने कहाँ से की, ट्वेल्थ कहाँ से की, ग्रेजुएशन में कौन सा सब्जेक्ट सब्जेक्ट आपके रहा, पोस्ट ग्रेजुएशन में आपका कौन सा सब्जेक्ट रहा, उसके बारे में इंटरव्यूज़ में पूछे गए हैं क्वेश्चन। तो आप लोग अपने लेवल पे इनको प्रिपेयर कर सकते हैं। मैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ चलूँगा जो मेंबर के द्वारा पूछा जाता है, पूछा गया है। यहाँ पे आपकी ताकत यानी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी कमजोरी क्या है और खाली समय में आप क्या करना पसंद करते हैं। ये सभी क्वेश्चन जो हैं मेंबर के द्वारा कैंडिडेट से पूछे गए हैं। हालांकि ये क्वेश्चंस की बात करूँ तो लगभग कैंडिडेट से समान रूप से पूछे गए हैं। तो आप अपनी अपनी ताकत, स्ट्रेंथ और आपके खाली समय का जो सोर्स है वो यहाँ बता दीजिएगा। नेक्स्ट अगर बात करें तो प्रस्तावना अब संविधान का एक मुख्य भाग है क्या, यहाँ पे दिया जाने वाला आंसर जी हाँ बिल्कुल ये संविधान का एक मुख्य भाग है। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ हम चलेंगे। यहाँ पे प्रस्तावना यानी प्रियम्बल को संविधान का मुख्य भाग कब माना गया, यानी कब इसको संविधान में जोड़ा गया। यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा दिया जाने वाला उत्तर सर ये ये 1976 में जोड़ा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान में मानसून किस दिशा से प्रवेश करता है, यानी मानसून कौन सी दिशा से राजस्थान में एंटर करता है। यहाँ पे दिए जाने वाला आंसर सर राजस्थान में सबसे पहले दक्षिण पश्चिम दिशा से यह प्रवेश करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ये एक मीटर किसके बराबर होता है, ये मेंबर के द्वारा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। यहाँ पे कैंडिडेट ने जो आंसर दिया सेंटीमीटर में दिया, 100 centimetre 1 metre is equal to होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो खड़ीन यहाँ पे क्या होती है, आप खड़ीन से क्या समझते हैं। यहाँ पे दिए जाने वाला कैंडिडेट के द्वारा आंसर सर खेत में बारिश के समय उस बारिश के पानी को रोकने के लिए लगाई जाने वाली बाढ़ या फिर पाल, यानी जो पाल बांधी जाती है उसको यहाँ पे खड़ीन कहते हैं। मुख्य रूप से ये जैसलमेर में की जाती है। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ अपन चलेंगे। भारत चीन विवाद क्या है जो हाल ही में भारत चीन के बीच में चल रहा है। नेक्स्ट इसमें दिए जाने वाला जो मेंबर के कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर है, गलवान घाटी में हुई सैनिकों के बीच झड़प, ये चीन का एक मुख्य उदाहरण है जो हाल ही में यहाँ पे घटित हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया मेंबर के द्वारा, सुकरात के गुरु कौन थे? यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा दिया जाने वाला आंसर, सर इसके गुरु जो थे वो प्लेटो थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलेंगे तो आप लोग देख पा रहे होंगे अक्षय योजना क्या है, इसका संबंध किससे है? यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा दिया जाने वाला आंसर, सर यह ऊर्जा से संबंधित है जो गरीब वर्गों के लिए यहाँ पे स्वच्छ ऊर्जा पहुंचाने का एक प्रोजेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, 59 चीनी ऐप्स को बैन करने का मुख्य कारण आप क्या समझते हैं? यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा दिया जाने वाला आंसर, सर मेरे हिसाब से ये गलवान घाटी में हाल ही में सैनिकों के बीच में जो झड़प हुई उसका एक भारत के द्वारा उठाया गया एक कदम है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यह राजश्री योजना क्या है, आप इससे क्या समझते हैं? यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा दिया जाने वाला आंसर, सर ये बेटियों से संबंधित है और उनके जन्म को प्रोत्साहित करने के लिए चलाई गई थी। इसका पूरा नाम मुख्यमंत्री राजश्री योजना है। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई, ये मेंबर के द्वारा पूछा गया है क्वेश्चन कैंडिडेट से। कैंडिडेट के द्वारा दिया गया आंसर, सर ये 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क यूएस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, एक सिचुएशनल क्वेश्चन है जो आपके बेस्ट पे आपको देना है। अगर आप थाने के अधिकारी हैं और आपके क्षेत्र में कोई एक्सीडेंट हो जाए और इस आक्रोशित भीड़ को आप किस प्रकार से समझाएंगे जो यहाँ पे राजकीय कार्यों में बाधा पहुंचा रही है, तो यहाँ पे सिचुएशन के अकॉर्डिंग आप अपने अपने आंसर देने की कोशिश करें। मेरे हिसाब से मैं समझता हूँ जैसा, सर सबसे पहले मैं सुरक्षा के लिहाज से उस क्षेत्र को सुरक्षित करूंगा ताकि कोई मानहानि ना हो सके, और उसके बाद में वहाँ पे जो एकत्रित पब्लिक है, भीड़ है, उसको अपने विश्वास में लाऊंगा और उसको विश्वास दिलाऊंगा कि उनको न्याय मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो si और पीसी में आपके हिसाब से क्या फ़र्क होता है? ये कैंडिडेट जो है राजस्थान पुलिस में सेलेक्टेड थे तो उनसे संबंधित यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया। यहाँ से आंसर दिया जाता है, सर si का मतलब सब इंस्पेक्टर यानी कि उप निरीक्षक होता है। नेक्स्ट पीसी की बात करें तो इसका मतलब पुलिस कांस्टेबल होता है। दोनों ही यहाँ पे पुलिस के पद हैं, लेकिन इनके बीच में जो डिफरेंस है वो एक पद का है। तो ये अभी जो सीरीज थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एसआई भर्ती 2016 के चल रहे इंटरव्यूज जो rpsc के द्वारा हाल ही में करवाए जा रहे हैं, पारी फर्स्ट और सेकंड के मैंने क्वेश्चंस आपसे डिस्कस किए। तो ऐसे ही क्वेश्चंस देखने के लिए आप लोग बने रहिए हमारे चैनल पे। सभी क्वेश्चन जो हैं मेरे द्वारा नहीं बनाए गए, सभी क्वेश्चंस ऑथेंटिक हैं, ये कैंडिडेट के द्वारा पूछे गए सभी क्वेश्चंस है। हो सकता है आंसर में कुछ मेरे द्वारा बनाए गए हों, तो मैं कोशिश आपसे कहना चाहूँगा अगर आपको किसी आंसर में कंफ्यूजन है तो दिए गए कमेंट बॉक्स में आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं और उसका आंसर भी आप लोग दे सकते हैं। हालांकि क्वेश्चन जो हैं सभी यहाँ पे कैंडिडेट से पूछे गए, मेंबर के द्वारा, rpsc मेंबर के द्वारा पूछे गए क्वेश्चंस हैं।
तो ये अपने पास में थी आज की डिस्कस। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। ऐसे ही वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियोस को शेयर भी कीजिए ताकि सभी अभ्यर्थियों के ये काफ़ी सहायक हो सके सीखने में। थैंक यू, धन्यवाद।